हेलो, नमस्कार, किशान साथियो, मेरा नाम दलबीर है, और मेरे इस यूटुब चैनल में आपका स्वागत है, मेरे इस यूटुब चैनल का नाम इंडियन टैक्निकल फार्मिंग है, और आज मैं आप के लिए एक खेती से जुड़ी नई वीडियो लेकर आया हूँ, इस गवार की खेत्ती के लिए फसल सकर प्रणाना क्यों जुरूरी है गवार की खेत्ती के लिए कौन सा बीज का चुनाव करें कौन कौन सी इसकी उन्नत किसमें है किस तरह में बीज का उपशार करना है और इसके लिए में बीज की मातरा की कितनी जूट पड़ेगी इसकी खेत्त इससे तत्रा ऐसे छत्रों में की है गौर्इ की खेत्ती के लिए जल्परबंदन का होना बहुत जुरूरी है और इसमें केट परबंदन वारोग do जूरूरी है इसके दो हम इसके कटई वा कटदा करते हैं अब हम बात करते हैं कि इसकी बिज़ाई तो इस वीडियो को अंत तक जुरूर देखे ताकि आपको खित्ती से जुरूरी सभी जानकारी प्राप्त हो अगर आप चैनल पर नई हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जुरू करे ताकि इन्य किसानों को जानकारी प्राप्त हो अगर आप और पाने वाली वीडियो पी नोटिफिकेशन आपको मिलती रही चलो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं इसका अच्छा दाम भी मिलता है इससे किसान सलाना लाखोर उपागी कमाई कर सकते हैं इसकी खेती मुक्यतों पर राजस्तान हरियाना उत्तरपदेश एंपिवा माराष्टर के कुछ इस्षों में की जाती है माराष्टर में लगबग 9-11-16 में इसकी खेती की जा रही है कर्शी विवा के अधिकारी ने बताया कि पस्षों को गवार खेलाने से उनमें तागत आती है तुधारू पस्षों की दूड़ देने की समता में वर्दी होती है गवार से गौन का निर्मान भी किया जाता है गवार गम गाफ्योग अनेक उतपादों में होता है गवारपली से स्वादिष्ट सबजी बनाई जाती है इसका इस्तेमाल दालता सूप बनाने में भी विक्या जाता है गरामिन चेतरों में यह एक काफी लोग पीडिया फसल है हेलो नमस्कार सभीकिसान भायों का मेरे यूटूब चैनल में आपका स्वागत है मेरे यूटूब चैनल का नाम इंडियन टेक्निकल फार्मिंग है आज मैं आपको 365 गवार की वरैटी के बारे में कुछ विशेशता हैं बताऊंगा गवार की 365 वरैटी की पैदाबार सबसे अच्छी होती है यह गवार बिल्कुल वाइट होता है अगर बारिश जादा हो जाए तो इस वरैटी का रंग कुछ काला भी पड़ जाता है गवाई रियानावा राजस्तान में की जाती है एक एंकट के लिए 5 किलो बीच प्रियापत रहता है इसकी विजाई आप अलकी मद्यम बारी और रितली मिट्टी में की जा सकती है 5 के जिब पैकट के किमत 500 रुपए के आस पास होती है 365 वराइटे के पोद्द की आईट सबसे जादा होती है इस वराइटे में किसी भी प्रकार की कोई विमारी नहीं आती है अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और इंडियन टेक्निकल फार्में को सब्सक्राइब करें धन्यावाद नमब साथ, खेत की त्यारी, 8 फसल पत्थि या फसल चकर, 9 वीज का चुनाओ, 29 किस्मे, 22 का उपचार, 20 की मातरा, 10 विज्याईया फसल की बुआई, 11 विज्याईं चेतरों में, नंबर 12 खर्पतवार की रोगताम, नंबर 13 दिन के बाद निराई या गूड़ाई, नंबर 14 दिन बाद शिचाई, नंबर 15 जल का परबंदन, नंबर 16 कीट वा रोग का परबंदन, नंबर 16 इंसेक्टिस, साइड वैट टोनिक का स्प्रे, नंबर 17 कटाई, फिर कडाई, फिर पंदन, ये मुक्के सावदानी है, जो हमें गौर की फचल में रखनी चाहिए, गौर की खेती के लिए उप्यूकत समय, गौर की खेती खरीब और गर्मी के मौसम में की जाती है, प्रतिकल प्रबाव पड़ता है, वर्षा रितुक की फचल की बौई के लिए जून वाज जुलाई उप्यूकत समय है, वर्षा दारीच छेतरों में जुलाई मा में वर्षा आगमन के समय ही गौर की बौई कर देने चाहिए, बजार में बाजरा की बहुत सी वर्षा आपलूपद होती है, मई मैने में अगेती वर्षा आटी वर्षा जुन जुलाई में हम पचेती वर्षा आटी या फिर हम समय के उनुशार ही वर्षा आटी का चुनाव करते हैं, खेत का चुनाव, इसके बाद हम बाजरा की विजाई के लिए हम खेत का चुनाव करते हैं, अगर पहले उस खेत में सर्षो की विजाई की थी, तो सर्षो के फनों को रोटोवेटर की सायता से एक दो बार अच्छी तरह से जुताई कर दे, ताकि सर्षो के फनों खेत में अ या फिर आप कल्टिवेटर की शायता से गहरी जुताई कर दें अगर खेत नहरी है तो खेत को लेजलेवलवर की शायता से समतल कर दें ताकि खेत कीश चाही अच्छी तरक्याशी हो जाई मिट्टी की जांट. सबसे पहले अपने खेत की मिट्टी की जांट करवा ले इतना है और इसमें कौन-कौन सी फसले उगाई जा सकती है पाने की जांच अगर आप फसल की विजाई के लिए नेरी पानी का इस्तेमाल करते हैं तो यह सभी प्रकार की फसलों के लिए अच्छा है और इसमें बीज गौन-कौन सोपति से तो हो जाता है अगर आप टीवल के पानी से फसलों की विजाई करते हैं तो आप सबसे पहले टीवल के पानी की जांच करवा लिए अगर टीवल का पानी पीने में मिठा है तो इसमें पानी का पीपियम ज्यादा हो सकता है और बीज गौन के समय एक समस्या बन जाता है अगर पानी का पीपियम एक जार से कम है तो यह ऐसे भी परकागी फसलों के लिए अच्छा है और इसमें बेजगांग कून सोपर्टिसथ हो जाता है अगर पानी का पीपे में एक जार से जाजा हता है तो इसमें बेजगांग कून सही तरिके से नहीं हो पाता है इसलिए पानी की जांस करवाना बहुत जुरूरी है गुवार की फसल में मेट टिवल के पानी का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे गुवार की फसल ची नहीं होती है अगर सिचाय के लिए जूरत पड़े तो हमें नेरी पानी का ही इस्तेमाल करना चाहिए खेत की त्यारी हुए गुबर की खाथ अगर आप खेत में गुबर की खाथ का इस्तेमाल करते हैं तो आठ से दस टॉली एक अंकट के लिए प्रयापत रहती है गुबर की खाथ जमीन में अच्छी तरह भी खायकर जमीन को सुमतल कर देना चाहिए गुबर की खेते के लिए बुमी गुबर की खेते के लिए उंचित जल निकास वाली दौमट वा बलूई दौमट मिट्टी से रोतन रहती है यह पसल सिंचित वा ऐसंचित दों चेतरों में सफलता प्रूप उगाई जा सकती है अलके सारी है वा लवनिय बुमी जिसका प्याच मान साड़े साथ से साड़े आठ तक हो वहीं पर गुबर की खेते हैं सानी से की जा सकती है गौर के लिए एक जुताई मिल्टी पलटने वाले हल या डिसक एरो से क्रोश जुताई कर पाटा लगा देना चाहिए इसके उपरांत एक कल्टीविटर से जुताई प्रियापत रहता है जिसमें मर्दा नमी सरक्सित रहे जुलाई जुन के दिवतियों पकवाड़े में ही करने चीए इस परकाद त्यार खेत में खरपतवार कम पनपते हैं गौर पसल के लिए जलवाईू गौर एक सुका सहन करने वाली गरम जलवाईू के पसल है यह उन छेतरों में असानी से उगया जा सकती है जहां पर ओसित वार्षिक वर्षा 30 से 40 सेंटीमेटर तक होती हो विजों के अंकूर्ण वाई जड़ों के विकास के लिए 25 से 300 सेंटीमेटर के निचे तामान उप्यूकत होता है गवार एक परकास से विदन से फसल है अता इस फसल में फूल वया फलियों का निवान के वर्ख खरीब के मौसम में ही होता है अता दिक बारिस वर्षांत वाट ठंड को या सैननी कर पाती है जिन छेतरों में अता दिक गरमी पड़ती है पंतु सिचाइगी सुविद्धा उपलब्ध है वहाँ पर गवार की खेती से बरपूर पैदावार दी जा सकती है सुशक और अज सुशक दोनों दसाओं में इसकी खेती असानी से की जा सकती है गवार एक उसन कटे बंद्या फचल है जो अठारा से तीस डिग्री सलस्टिस के उस्टामाल मरपकती है ख्रेब की गरम और आदर जलवाईयों के कांड़ पेड़ों की वर्दी बहुत अच्छी होती है सर्दी के मौसम में इन फचलों की खेती लाब दैग नहीं होती है यह फचल सभी परकार के मिट्टी में उगाई जा सकती है अच्छी जल्म निकास वाली मद्यम से भारी मिट्टी में फचल अच्छी तरह से बढ़ती है यदि मिट्टी की सत्य फशल पत्ति या फशल चकर फशल चकर को क्रोप रोटेशन के नाम से भी जाना जाता है किसे निश्चित भूमी में निश्चित समय बारी फशलों को लगाता रदल बदल कर वोना ही फशल चकर कराता है फसल चक्र का मुदास क्या ओदेशिया किसी भी तरह के पोद्दे के लिए भूमे में मुझूद पोशकद्टों के जुशुदूपयों किसे भूमे की बहुतिक और जेविक सित्ती में संतुलब बनाया रखना होता है लगातार फसल चक्र अपनाने से किसान भाई को फसल में आने वाली की तरह की परेशानियों से चुटकारा मिलता है फसल चक्र का इस्तेमाल कर किसान भाई अपनी बुम्मी से लगातार अच्छी फसल ले सकते है और इसके पनाने से खेत की उरुक सकता भी बनी रहती है जबकि एक ही फसल को लगाता रुगानी से किसान भायों को फसल की कम उपज मिलती है और एक ही फसल को खेत में लगाता लगाने से मिट्टी में बीजनित और मर्दा जनित रोग भी बढ़ जाती है जिसके करण बुमी में विशेले गुण आ जाते हैं, बुमी के अंदर विशेले गुण उत्पन हो जाने पर बुमी पहें पाई जाने वारी चोटी प्योगी मित्तर कीट नश्ट हो जाते हैं और बुमी दीरे दीरे बंजरू रूप जान करने लगती है फसल चक्कर के फाइदे फसल चक्कर के अपनाने से बुमी की ऊर्थज कुण रखती है इसके अपनाने से फसल लो में पैदावार अधीक मातरा में पराप्त होती है जिसके गुणलबुताभी अच्छी पाई जाती है बूमी में फसल चक्र बनाने से रसाइनिक उरोग कम आतरा में इस्तेमाल किया जाते है जिससे मिट्टी दुस्षित होने से बचती है फसल चक्र अपनाने से फसलों में रोग भी काफी कम ही देखने को मिलती है जिसकी वज़ाई से किसान भायो दोरा रसनेक दोयाओं पर क्या जाना वाला कर्ची भी कम हो जाता है फसल चकर के दोरान फली वाली फसलों के बोने पर खेत में नाइट्रोजन की पूर्टी बनी रहती है फसल चकर अपनाने से खेत में खरपतवार में कमी देखने को मिलती है फसल करके दोरान अधिक गुड़ाय वाले फसलों को बोने पर खेत में खर्पतवार नश्ट हो जाते हैं अधिक पुसंद तब तो गरण करने वाली फसलों की खेत के बाद खेत को एक वार खाली छोड़ देना चीए किसी भी विशेश रोग के लगने पर उस फसल को लगातार खेत में नहीं उगाना चीए जिन फसलों की जड़े अधिक गराय में जाते हैं उन फसलों के बाद जिन फसलों की जड़े कम गराय में जाते हैं उन्हें उगाना चीए अना आज फसलों के बाद दो से तिन साल में एक बार धनलनी फसल को जुरूर उगाना चीए दिक अवस्ततते हैं उनहीं उगाना ची हुई इस फरकार हमेंशतकर अपनाना ची ही Dr. heads बीज का चुनाओ करना हुता है। जो वर्याइटी अच्छा उत्पाधन देती हूं को जिसका उत्पाधन ज्यादा से जद्धा हो और जिसके मार्केट में बहुत ज्यादा मांगो। और उसका बाव भी अच्छा हो, क्योंकि एक बड़िया क्वालिटी का बीज यह का अच्छा उतपादन और मुनाफ़ा दे सकता है। बेज की उनत किसमे गवार की उनत किसमे बजार में गवार की कई उनत किसमे देखने को मिल जाती है जिने चारे दाने और अरिफलियों के दार पर तीन बागों में बाटा गया है उनत किसमे इस प्रकार है दानों के लिए उनत किसमे अजजी 365, अजजी 563, 220 अरिफलियों तो उनत किसमे IC 1383, PUSA मोश्मी, अरेचारे के लिए उनत किसमे, ये मुख्यत अरेचारे के लिए उप्योग की जाती है, बुंदेल गवार 3, गवार करन्ती, बुंदेल गवार 2, गोराट 80, बुंदेल गवार 1, अगर आप पैदावार के लिए उप्योग करते हो, तो दाने वाल उनत किसमों का ही चुनाव करना चाहिए, अगर आप अरेचारे के लिए उप्योग करते हो, तो अरेचारे वारी उनत किसमों का उप्योग करते हो, गवार के बीजों की मातरा, वह बीज उप्योग करते हैं, तो एक अंकड के लिए दाने की पसल के लिए 5-6 किलो बीज प्य करना चाहते है तो सोड़ा से सतरा किलो पीज परतियंक कड की जूर्ट होती है इन विजो को खेत में लगाने से पहले उन्हें कैप्टान या बावस्ट्रिंग की उच्छित मातरा में उप्चारित कर लिए ताकि विजो को आरमें फंपुद्ध या फंगस जैसे रोग ना पर जिवान रोदह की जूर्ट होती है सबसे पहले हम फंगिसाइड से बिज बचारित करते हैं फिर अज जो भी हम कल्चर से हम इप्चार करते हैं फंगिसाइड को उप्चार करने का मैंनुद्ध या फंगस की बिमारियों की रोग थाम के लिए क्या जाता है और वाउंग से उप्चारित करने का मुख्या उद्यस्या दिमक जैसी रोख्थाम के लिए किया जाता है और राज्योवियम कल्चर का उप्योग खेत में जिवाणों की संख्या बढ़ाने के लिए उप्योग किया जाता है जिससे खेत में जिवाणों की संख्या बढ़ जाई ज जोडों में उपसित पांटवार एक तर्त की लिए जाती है लेकिन फसल की पावरेंबी कवस्ता में पोशकत तक्तों की फुर्ति के लिए 20 किलो नाइट्रोजन वाज 40 किलो फासपोर्स प्रते एक टेर प्रयापत रहता है पूरो नाइट्रोजन वे फासपोर्स की मातरा गौ कोड़ोग्राम भी उसको प्चारित कर चाहा में शुका कर बोना लाब दयाक रहता है खेत की त्यारी के समय पांच टन गुबर या कंपोस्ट कार्ड या दो तिन वर्स में एक बार अवस्य प्रयोग से पहले मिट्टी गिजांस करवा लेने चाहिए गौ़ार के बौई की पूद्ध के अधिक पएदवार के लिए गौवार क कि आमेशा पंक्तिओं में करें वह लके कुझों में अधा शीन की सहटा से करें,ट ब में फफद्धों की जुडों के पास वर्स जल से भी अधिक संग्रित वता है जिससे पैदवार अधिक मलती है और फसल की देख बा प्रियापत मातरा में नम्योंने चीए जिससे बिज का जम्माव शिग्रहवा प्रियापत मातरा में होचके अगर आपने नेरी चेत्र में विजाई की है तो आप इसकी मेड मना दे फिर आप इसमें खर्पतवार नियंतर के लिए पैंडा में लिथियां 30% EC का 500 mm को डाइसोलेटर पानी में मिलाकर इसका चुटकाव कर दे जिससे की केद में खर्पतवार नहीं होगे खर्पतवार नियंतर गवार की फसलों को खर्पतवारों से पूर्ण तया मुक्त रखना चीए समयने फसल बवाई के 15 से 20 दिन बाद की तरह के खर्पतवार निकल जाते है जिसमें जंगली जूट जंगली चरीवाद दूब गास परूँक है खर्पतवारों के नियंतर ने तूप फसलों की बवाई के दो दिन पर चात पैंडा में लिध्यान 30% इसी का भी छटकाओ कर सकते हैं बिजाई के 30 दिन बाद खेत में खर्पतवार उग जाते हैं जिस खर्पतवार उगने के बाद हमें उसकी निराई या गुडाई आथ से ही कर देनी चाहिए निराइव गुडाय करने के बाद अगर खेत की सिचाई करनी है तो 30 दिन बाद हम खेत की सिचाई कर सकते हैं जल परबंदन अगर खेत में पाणी का बराव जढ़ा हो सकता है तो हमें जल निकासी की तो परबंद करना चीए बॉहाई से पहले अंतिम जुताई किसमे खेत में किलून फोस एक पाइंट पांच पत्ति सतिया कलोरिफाइस पाउडर 20 से 25 किलो परती एकटेर की दर से भूमी में मिलानी चाहिए बॉने के समय बीज को कलोरिफाइस केट नासक की दो मिली लेटर मातरा से पत्ति किलोग्राम बीज की दर से भूमना चाहिए नमबर दो कातरा इस कीट की लट पारंबे का वस्ता में फचल के पोदों को खाकर नुक्सान बुचाती है इसके नियंतरन के लिए खेत के आस पास पाई रहनी चाहिए तथा खेत में प्रकॉप होने पर मिथाईल पैराथियोन या क्यूनोल फास एक पाइंट पास पत्ति से चून की 20-25 किलोग्राम आतरा पत्ति अकड़ की दर से बुरुकनी चाहिए मोहिला या किट पोदक के कमल बागो का रश्चुक्स पर फसलों को आनी पुचाते है इसके नियंतरन हत्तु मोनो कोड़ोट फास आदा लिटर अतरा को 500 लिटर पानी के गोल में मिला कर चुटकाओ कर देना चाहिए इन किटों के नियंतरन के लिए ट्राइजोफोस या मेला थ्यान की एक लिटर मातर रखो पानी में गोल बना कर पत्ति एक्टर की दर से चुटकाओ करना चाहिए इस विमारी के उपर गोल अकार के दब्बे बनते है इस विमारी के नियंतरन है तु रोग रोधी किसमों का उगाना चाहिए बीज को 2 ग्राम से ट्रेप्टो सैक्लिन से परतिकलो बीज की दर से उपचारित करकर बना चाहिए चाचिया इस रोग के कांड़ पोद्य के उपर स्पेद रंगे पाउडर का आवरन बन जाता है इस रोग के नियंतरन है तु 25 किलोगराम के भुवाई के 30 से 40 दिनों बाद खेत में फुटाओ बढ़वार और फुलों की संक्या में जबरदस्त वद्दी केनने के लिए हमें दो से तिन सप्रेक करने चाहिए चिपवाय रहतेला की रोग थाम के लिए हम मोनो क्रोटोफास या इमडे कलोराइड या टाटा का असा टाप जैसी दुआए यों का चटकाव करना चाहिए अन्य केटवाय रोग रोग के रोग थाम के लिए आप अपने अस्दिक की की रखा लेना चाहिए इसके बाद हमें इसके कटाई कर लेने चीक कडाई करने के बाद हमें इस परस्रकाव पंडान कर देना चीए । अगर आपको यह मेरी वीडियो पसंद आए तो यह उड़ी यू को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक बीज चेर टेक्निकल फर्मिंग स्काइट करें, धन्यावाद